नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका शनिवार के इस क्रिप्टो घटनाक्रम में। बिटकोईन का प्राइस अभी अभी <clears throat> बयालीस हज़ार दो सौ से जंप करके वापस आया है। सांसें थमी हुई थी जी बी टी सी के मैसिव सेल ऑफ के चलते जो एक <clears throat> situation बनी हुई है उससे काफ़ी लोग सकते में हैं। इस बात पे हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे, बात करेंगे क्या वाकई हमें थोड़ा सा सतर्क होना चाहिए। छोटी मोटी बात नहीं है। जी बी टी सी के पास छः लाख से ज़्यादा बिटकोईन है और जो हम खबरें सुन रहे हैं वो हैं चार या पाँच हज़ार बिटकोईन सेल ऑफ के बाय जी बी टी सी। तो बताएंगे आपको कैसे आपको थोड़ा सा इससे सतर्क रहना है और कैसे आप अपने अपने ट्रेड्स को भी मैनेज कर सकते हैं, ट्रेड से प्रॉफिटेबिलिटी के चांसेस को और ज़्यादा मल्टीप्लाई कर सकते हैं। खासकर ये वॉलेटिलिटी हमारे ट्रेडिंग बॉट्स को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जिन लोगों ने कुछ दिनों से वीडियो नहीं देखी है पहले उनके लिए थोड़ा समराइज कर दें कि बिटकोईन ने स्पॉट ई टी एफ के अप्रूव होने के बाद पीक पर जाने के बाद पंद्रह परसेंट का डंप लिया है। <clears throat> Peak मतलब हम ऑलमोस्ट अड़तालीस हज़ार डॉलर तक चले गए थे जिस दिन जिस रात को बिटकोईन का स्पॉट ई टी एफ अप्रूव हुआ था। तो अपेक्षा की जा रही थी कि ग्यारह के ग्यारह ई टी एफ्स जो हैं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स, जब उनमें बिटकोईन की खरीदारी होगी तो बिटकोईन में <clears throat> माफ़ी चाहिए <clears throat> माफ़ी चाहूँगा <clears throat> तो उस दिन आज ठंड बहुत है, मैं नॉर्थ में आया हूँ। जो लोग भारत के उत्तरी भाग से वाकिफ़ हों जानते हैं इसमें बहुत शीतलहर चल रही है, तो <clears throat> किसी काम से तो यहाँ पर दोस्तों आ, हाँ तो मैं कहा था तो हाँ तो पंद्रह परसेंट की गिरावट आई है। ई टी एफ से लोगों को उम्मीदें थी कि ग्यारह के ग्यारह ई टी एफ्स को काफ़ी भारी मात्रा में जो है नया फंड फ्लो मिलेगा और वो कहीं ना कहीं सच भी है। पहले दिन चार बिलियन डॉलर से ऊपर और दो पहले दो दिन मिला के साढ़े सात बिलियन डॉलर से ऊपर जो है वो बिटकोईन की ई टी एफ में वॉल्यूम्स हुई हैं। बिटकोईन मात्र अकेले अगर हम सारी एक्सचेंजेस पर देखें तो पहले दिन एक सौ उनतालीस बिलियन और दूसरे दिन सौ billion dollar record trading volumes जो है वो बिटकोईन के प्राइस में देखी गई है। एक बात और इससे दिखाई देती है कि जितने भी ज़्यादा लॉन्ग्स थे, मैक्स पेन प्राइस जिस पे सारे के सारे पचानवे परसेंट लॉन्ग्स लिक्विडेट हो जाते हैं वो बयालीस दो सौ था। तो लॉन्ग्स लिक्विडेट हो चुके हैं। अब यहाँ पर एक्सचेंजेस को प्राइस नीचे ले जाके कोई फ़ायदा नहीं है। अगर हम सिर्फ ये बात करें कि मार्केट में लोग थोड़े से ग्रीडी थे, लोग लॉन्ग्स लेकर बैठे हुए थे, खासकर वो लोग जो नेकेड लॉन्ग्स लेते हैं यानी कि सिर्फ मार्जिन ट्रेड करते हैं, बॉट ट्रेडिंग नहीं जिसमें एवरेज प्राइस डाउन होता रहता है, या जिन्होंने अपनी रिस्क मैनेजमेंट सही से नहीं किया, वो अधिकतर इस समय लिक्विडेट हो चुके हैं। करीब करीब चार सौ मिलियन डॉलर्स की कल जो है चौबीस घंटे में लॉन्ग्स लिक्विडेट हुए हैं। और देखा जाए तो हम बयालीस हज़ार दो सौ से भी ज़्यादा दूर भी नहीं है, हम दो दो परसेंट ही ऊपर आए हैं। बयालीस हज़ार दो सौ का हमारा favourite long term critical support orange box, जिसने अभी तक हमें नवंबर दिसंबर की जो थोड़ी सी स्लोनेस थी उसमें भी हमें काफ़ी मदद करी और जनवरी के महीने में भी अब वो ही हमारा सेवियर दिखाई दे रहा है। क्या चांसेस है इसके टूटने के? Once again Only risk that I see is <clears throat> कि ग्रे स्केल बिटकोईन ट्रस्ट में कहीं फिश मार्केट ना बन जाए कि इस समय कुछ लोग बेच रहे हैं, अगर सभी लोग बेचने लगे और सभी लोग अपने जीबीटीसी को कन्वर्ट करके जीबीटीसी ईटीएफ में कन्वर्ट करने लगे। अभी मैं इसकी टेक्निकलिटी समझाऊंगा कि ये हो क्यों रहा है और इसका मतलब क्या है, क्यों लोग जीबीटीसी बेचकर जीबीटीसी खरीद रहे हैं, यानी कि ट्रस्ट के शेयर्स बेचकर ईटीएफ खरीद रहे हैं। तो अगर मैसिव सेल ऑफ होता भी है तो हमने आपको बताया हमेशा से चालीस हज़ार एक सौ जो इस ऑरेंज बॉक्स का निचला सिरा है <clears throat> वो, और उसके बाद अगला ऑरेंज बॉक्स जो है वो thirty seven thousand seven hundred पे है। मेरे विचार से पहला ऑरेंज बॉक्स ही हमें जो है सपोर्ट दे पाएगा, क्योंकि दो चीज़ें हैं दोस्तों, जहां पर एक तरह से buy the rumour sell the news positively होती है, वहां buy the rumour sell the news negative case में भी होती है। तो ये रूमर, ये ये घटनाक्रम की जीबीटीसी बेच रहा है, ये सब जानते हैं और लंबे समय तक जानते हैं, राइट। तो अब जो है अगर जीबीटीसी के शेयर होल्डर्स भारी मात्रा में जीबीटीसी ट्रस्ट बेचने भी लगते हैं तो कहीं ना कहीं, जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में समझाया था, जो बाकी ईटीएफ बायर्स हैं वो आके इसको O T C over the counter खरीदने लग जाएंगे। क्यों? क्योंकि सब ब्लैक रॉक को, फिडिलिटी को, वैनएक को, इन सबको पता है कि आज से आज से दस दिन बाद बिटकोईन चालीस हज़ार बयालीस हज़ार पे नहीं मिलेगा। और इससे कहीं ना कहीं हमें ये भी, इससे भी हमें कॉन्फिडेंस आता है कि अगर आप एथेरेम को देखो तो एथेरेम तो मानो बिल्कुल भी हिला ही नहीं है। एथेरेम मात्र छब्बीस सौ अस्सी तक गया था और इस समय ऑलमोस्ट छब्बीस सौ पर ट्रेड कर रहा है। सो that shows अस कि एथेरेम नहीं गिरा और बिटकोईन इतना नीचे गिरा, ऐसा तो हमने कभी देखा ही नहीं है। That shows कि ओवरऑल क्रिप्टो की हालत जो है, मार्केट की हालत बहुत स्ट्रांग है। ये सिर्फ टेम्परेरी सेल ऑफ, और ना केवल क्रिप्टो की हालत, स्टॉक मार्केट की हालत भी काफ़ी हमें अच्छी दिखाई दे रही है after a massive pump. Once again वो उसी लेवल पे आके रुका है जैसे वो दो हज़ार चौबीस और की शुरुआत में और दो हज़ार तेईस के एंड में गया था, अड़तालीस सौ डॉलर, राइट, अड़तालीस सौ लेवल। अब यहाँ से सपोर्ट लेवल पर है, गिरा तो फिर बिटकोईन के लिए अच्छा नहीं होगा और मंडे को इसलिए बहुत क्रिटिकल ओपनिंग होगी। हमारे इन्फ्लेशन का डेटा आया जो कि अच्छा नहीं आया और उसके बाद स्टॉक मार्केट खुलेगा मंडे को, तो कहीं ना कहीं स्टॉक मार्केट के मंडे को खुलने से भी काफ़ी फर्क पड़ेगा। और मेरा मानना है स्टॉक मार्केट भी बहुत समझदार है, उनको पता था इन्फ्लेशन नीचे आनी और स्टॉक मार्केट भी ऊपर जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चार्ट दिखाता हूँ, बिटकोईन टू एस पी एक्स, यानी कि बिटकोईन का price compare to stock market का प्राइस, तो हम उसका जो ऑल टाइम हाई है अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का, उससे थोड़ा सा ही नीचे है, ज़्यादा नीचे नहीं है। तो बिटकोईन मान आपको लग रहा होगा कि बिटकोईन अपने ऑल टाइम हाई पर नहीं है, बट स्टॉक मार्केट भी अपने ऑल टाइम हाई से थोड़ा सा नीचे ही है। तो बिटकोईन टू एस पी एक्स समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो दो हज़ार पंद्रह की जो पहली बुल मार्केट थी, bitcoin to S P X बारह हज़ार परसेंट पंप हुआ था। ये बिटकोईन का प्राइस नहीं पंप हुआ था, बिटकोईन का प्राइस तो और ज़्यादा पंप हुआ था compare to S and P five hundred stock market.
बिटकोईन ने दूसरी बुल मार्केट में नौ सौ चालीस परसेंट ओवर परफॉर्म किया था, यानी कि अगर एस पी एक्स दस परसेंट उठाओ तो स्टॉक मार्केट बिटकोईन जो है वो नौ सौ चालीस परसेंट और ज़्यादा बढ़ा था उससे। <clears throat> अब अगर हम यहाँ पर देखें तो हम उसी स्टेज पर हैं जहाँ पर हमें वो पीक ऑफ स्टॉक मार्केट दिख रहा है और बिटकोईन उसके बाद और तेज़ी से पंप करता है। हम स्टॉक मार्केट के पीक को बहुत समय से ट्रैक कर रहे हैं। मार्केट में छोटी मोटी नेगेटिव खबरें आएंगी, जैसे मैंने कहा कि ग्रे स्केल ने चार हज़ार बिटकोईन डिपॉजिट किए हैं कॉइन बेस में। तो चार हज़ार बिटकोईन आज के डेट में होते क्या हैं यार? मार्केट में जब रोज़ सौ बिलियन डॉलर की वॉल्यूम हो रखी है तो एक सौ सत्तर मिलियन डॉलर कुछ नहीं होने चाहिए। बट आपको समझना जरूरी है कि ग्रे स्केल की सिचुएशन क्यों इतनी संजीदा है। जब से ग्रे स्केल बिटकोईन ट्रस्ट दो हज़ार सोलह पंद्रह में खुला है <clears throat> उसके बाद से ही अगर आप इसका प्रीमियम देखें तो उसका प्रीमियम हमेशा बिटकोईन के प्राइस से ज़्यादा रहा है। <clears throat> कभी कभी तो पच्चीस परसेंट रहा है, यहाँ आप देखेंगे पंद्रह परसेंट, छः परसेंट। तो इंस्टीट्यूशंस क्या करा करती थी कि पहले बिटकोईन खरीदती थी, पहले ग्रे स्केल फंड खरीदती थी, ग्रे स्केल को बेचती थी और उससे बिटकोईन खरीदती थी, तो उनको दस पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होता था। ये हमेशा बुल मार्केट में हुआ करता है और कहीं ना कहीं जब से बियर मार्केट शुरू हुआ, जब से बिटकोईन का प्राइस कम होने लगा, तो बिटकोईन और ग्रे स्केल बिटकोईन ट्रस्ट का प्रीमियम नेगेटिव होने लगा, नीचे जाने लगा। <clears throat> और आप इस बात से भली भांति भली भांति वाकिफ हैं और मैंने आपको कई बार बताया भी है इस वीडियो में मल्टीपल टाइम्स की बियर मार्केट में एक समय था कि जब जी बी टी सी का premium compare to bitcoin fifty percent तक नेगेटिव हो गया था। From the all time high of twenty five percent it went down minus fifty percent. यानी कि सिंपल शब्दों में बताऊं तो अगर बिटकोईन सोलह हज़ार डॉलर का था तो आप जी बी टी सी के थ्रू बिटकोईन आठ हज़ार डॉलर का खरीद सकते थे। तो उस समय जी बी टी सी ऑब्वियसली लोग ज़्यादा खरीदते थे क्योंकि आपने आठ हज़ार डॉलर का जी बी टी सी खरीदा तो आपको ऑलमोस्ट एक बिटकोईन मिल गया, आपने आधे बिटकोईन का पैसा देके एक बिटकोईन खरीद लिया। तो लोग उसको होल्ड करते थे और वेट करते थे कि जब इसका प्रीमियम लेवल पे आएगा तब हम जो है जी बी टी सी को बेच के उसी आठ हज़ार डॉलर को <clears throat> अगर मैं आज बेचता हूँ तो मुझे आठ हज़ार डॉलर जो ऑलरेडी बढ़ के जी बी टी सी के टर्म में पैंतालीस हज़ार हो रखा है, बट मुझे बिटकोईन के टर्म्स में डबल रिटर्न मिलेगा, राइट। आप समझ गए होंगे। उस समय अगर मैं सोलह हज़ार का बिटकोईन लेता तो आज मेरा थ्री एक्स होता, आज मेरे सेम प्राइस पे आठ हज़ार का खरीदा हुआ बिटकोईन सिक्स एक्स है, तो लोगों ने डबल फायदा उठाया। बट अब समझने वाली बात है, अगर मैं zoom in zoom out latest करूँ, लेटेस्ट टाइम पे, तो जब से इसका यहाँ पे डिस्काउंट खत्म होना शुरू हुआ, बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस पे लोएस्ट लेवल ऑफ प्रीमियम था, right, minus forty percent, forty seven percent का डिस्काउंट यहाँ पर चल रहा था। तब जिन लोगों ने बिटकोईन ट्रस्ट खरीदा G B T C, they are holding back and उनके लिए अब जो है पार्टी का समय है, क्योंकि अब प्रीमियम हो चुका है जीरो। एक तरह एक टाइम पे जीरो हो गया था, अब माइनस टेन है। तो भी लोग क्या कर रहे हैं, अब इसको बेच रहे हैं, अपना उस समय का प्रॉफिट भयंकर मात्रा में बुक कर रहे हैं और इससे जी बी टी सी का ई टी एफ खरीद रहे हैं।
तो over the period of time, अगले दो चार दिनों में, दस दिनों में जब ये सारी ग्रीड खत्म हो जाएगी तो जीबीटीसी को और बिटकोईन खरीदने पड़ेंगे, राइट, क्योंकि ये तो एक तरह से लेफ्ट पॉकेट राइट पॉकेट हो रहा है। बट इससे भी इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, हम तो सिर्फ यहाँ पे जीबीटीसी की बात कर रहे हैं, आंकड़ों के हिसाब से बाकी ईटीएफ्स जीबीटीसी का minus four eighty million dollars का आउटफ्लो हुआ है, यानी कि फोर एटी फोर मिलियन का इन्होंने सेल ऑफ किया है। बट इसके अलावा जो बाकी ईटीएफ्स हैं, they are also buying, right, their volumes are also good enough. forty two million dollars of ARK Invest, forty two million dollars of Bit Bitwise. तो कहीं ना कहीं जीबीटीसी का सेल ऑफ और इन बाकी ईटीएफ्स का बाय is almost बराबर, या जीबीटीसी का थोड़ा सा ज़्यादा, इसलिए प्राइस पे सेल प्रेशर ज़्यादा है। मंडे को ये देखना होगा कि जब जीबीटीसी के धारक अगर और बेचते हैं तो क्या बाकी ईटीएफ्स की बाइंग पावर उसको ओवर पावर कर पाएगी या अंडर पावर कर पाएगी। अंडर पावर कर पाएगी तो थोड़ा सा प्राइस नीचे जाएगा, बट मार्केट वीकेंड पे कहीं ना कहीं इस बात को फैक्टर करेगी कि यार आ, मुझे लगता है कि जीबीटीसी का दो दिन में हो गया जो जो करना था, जिस जिन जीबीटीसी के धारकों ने बेचना था वो दो दिन में बेच चुके होंगे ना, why would they wait for five days including weekend, है ना। तो वो मान के बिटकोईन मुझे लगता है कि जो बयालीस हज़ार दो सौ का लो है उसे जंप करके forty three, forty three five hundred, forty four तक आ सकता है। तो और फोर्टी फोर तक आया तो वैसे भी उनको I think they will rather want to buy pure form bitcoin. तो यहाँ पे तीन तरह के बिटकोईन अब अवेलेबल हैं। आप जीबीटीसी खरीद सकते हैं, आप जी जीबीटीसी का ईटीएफ खरीद सकते हैं ग्रे स्केल का, या फिर आप प्योर फॉर्म बिटकोईन खरीद सकते हैं। मैंने हमेशा एडवाइस किया है, कुछ कल एक बंदे ने कमेंट करके पूछा भी था कि हम भारत में जीबीटीसी कैसे खरीदें। आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप प्योर बिटकोईन खरीदें, क्योंकि ये ईटीएफ्स वगैरह में सही बताऊं तो इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। उन पेंशन फंड्स के लिए, लॉन्ग टर्म बेबी बूमर्स के लिए अच्छा है। और हाँ दोस्तों, एक मिनट बताना चाहूँगा, भारतीय एक्सचेंजेस के ऊपर I know बहुत ही सख्ते का विषय है। I O S Apple I store के ऊपर के ऊपर से बाईनैंस, OKX सब हट चुकी है। मैं खुद एप्पल का यूज़र हूँ, मेरे पास भी मेरे ऐप स्टोर पर OKX नहीं दिखाई दे रही है, बट जिनके पास OKX app है, OKX app अभी भी काम कर रही है। I understand कि वेबसाइट भी कहीं कहीं जगह काम करना बंद कर चुकी है क्योंकि यूआरएल ब्लॉक हुआ है। बट वंस अगेन आप वीपीएन, ऐसा नहीं कि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। और ये मैं बात कर रहा हूँ किसी भी एक्सचेंज के लिए जो इंडिया में एक्सेस बंद किया जाएगा। आप वीपीएन यूज़ करके उसको एक्सेस कर सकते हैं। आप अपने किसी दोस्त को जो भारत से बाहर रहता है उसको उससे लॉगिन करके अपने किसी वॉलेट में ट्रांसफ़र करा सकते हैं जो आपका विश्वसनीय हो। तो ये जो है पैसा आपका ख़त्म नहीं होगा, पर ये डेफिनेटली सरकार की तरफ से बहुत ही निंदनीय घटनाक्रम है। भारत में मुझे लगता है कि खासकर बिटकोईन की जो रेवोल्यूशन आती थी वो एटलीस्ट कंपनियां तो अब बिटकोईन यहाँ पर क्रिप्टो का काम नहीं करना चाहेंगी जब आप इतने नकारात्मक हो। नॉर्मली मैं पॉलिटिकल होता नहीं हूँ, बट मुझे ये मेंशन करना पड़ेगा क्योंकि हम सब की बहुत बड़ी मात्रा में जीवन पूंजी यहाँ पर लगी हुई है। आशा करूँगा कि, और मैं देख रहा हूँ बहुत सारे अच्छे यूट्यूबर्स इसके लिए मुहिम चला रहे हैं कि क्रिप्टो पर से टैक्स कम होना चाहिए, तो उनको बहुत बहुत बधाई, आप सब उनका सपोर्ट कीजिए, <clears throat> right. अच्छा, एंथनी स्कैरमुची का कहना है कि जो बिटकोईन का रीसेंट डाउन ट्रेंड है ये ग्रे स्केल जीबीटीसी की वजह से है, बट उस उससे भी बढ़िया उनका एफ टी एक्स पोजीशन, यानी कि एफ टी एक्स ने भारी मात्रा में ग्रे स्केल बिटकोईन ट्रस्ट खरीदे हुए थे, ये हम सब जानते हैं, और ये सबसे बड़ा जो सेल ऑफ है वो कर रहे हैं। जीबीटीसी के जो आम यूजर्स हैं उनको अभी भी जीबीटीसी में ही फायदा दिख रहा है, क्योंकि जानबूझ के ग्रे स्केल के जो फाउंडर हैं उन्होंने जीबीटीसी से ईटीएफ कन्वर्ट करने के लिए डेढ़ परसेंट की फीस रखी थी, जो कि बाकी सभी ईटीएफ से बहुत ज़्यादा है। उनको उम्मीद थी कि लोग आर्बिट्राज ना करें, बट हो सकता है कि एफ टी एक्स ये कर रहा हो, जिसका सेंस भी बनता है, राइट। सो अब यहाँ पर एथेरेम के लिए अच्छी खबर है, ब्लैक रॉक ने अपने एथेरेम की ईटीएफ फाइलिंग के लिए जो है थोड़ा सा जोर लगाना शुरू कर दिया। मैं आपको याद दिला दूं, मई दो हज़ार चौबीस, तेईस मई शायद जो है वो आखिरी हियरिंग है, नेक्स्ट हियरिंग है। सो उस समय एक बड़ा नतीजा जो है हमें देखने को मिल सकता है। जीबीटी ईटीएफ जो है वो एथेरेम का भी अप्रूव हो सकता है और वो एथेरेम के लिए ऐतिहासिक होगा। मैं आपको ऑलरेडी एथेरेम का जो प्राइस टारगेट है <clears throat> वो मिनिमम तीन हज़ार डॉलर दे चुका हूँ by the time of halving, तो उसके लिए तैयार रहिए। हमेशा याद रखिए, मैं आपको या कोई भी यूट्यूबर नहीं बताना चाहिए, मैं नहीं बताऊंगा, बाकी यूट्यूबर बताते होंगे कि कब प्राइस बुक प्रॉफिट बुक करें, क्योंकि वो आपके ऊपर है। मैं इन ऑल फुल डिस्क्लोजर, मेरी बॉट्स अभी भी ओपन है, मेरे ट्रेड्स अभी भी ओपन है, मेरा बिटकोईन पोजीशन मैंने अभी भी पिछले दस पंद्रह बीस पचास दिन में कुछ भी नहीं बेचा है, राइट। बल्कि बॉट्स का मैं प्रेमी हूँ, इसलिए मैं आपको ये कह सकता हूँ कि जो ये बॉट्स हैं ये ऐसी डिप्स पे बाय करती हैं, डीसीए करती हैं, और अब आप देखेंगे जब ये धूल छटेगी तो ये जो सारे फ्लोटिंग लॉसेज हैं जिन्होंने तेरह तेरह और आठ आठ सेफ्टी ऑर्डर्स फिल किए हुए हैं, they will start booking profits quickly. तो हमारे लिए तो बहुत अच्छी बात है डिप्स आना, बॉट बॉट लवर्स के लिए, ट्रेडिंग लवर्स के लिए, कि बॉट अपने आप डीसीए कर रही है और जब प्राइस हल्का सा ऊपर जाएगा चवालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार, तो ये सारे प्रॉफिट अपना बुक करने शुरू कर देंगे। You can see that profit take profit is also not very far away. <coughs> तो बॉट ट्रेडर्स को ज़्यादा डरने की जरूरत नहीं। हाँ, आप थोड़ी सी ये एहतियात बरत सकते हैं आगे आने वाले समय के लिए भी, कि जैसा मैं हमेशा कहता हूँ तीन एक्स चार एक्स से ज़्यादा लीवरेज मत लें, क्योंकि लीवरेज में लिक्विडेट होने का चांस है। हालांकि मैं इररिस्पॉन्सिबली टेन एक्स लीवरेज हूँ यहाँ पर, बट जैसे मैंने कहा कि मेरी बॉट्स काफ़ी समय से प्रॉफिट बुक कर चुकी हैं, तो इनके लिक्विडेशन प्राइस काफ़ी ज़्यादा नीचे है, मतलब ऑलमोस्ट कुछ कुछ केसेस में बीस हज़ार डॉलर्स फॉर बिटकोईन भी हैं, जिसके जाने के चांसेस तो मतलब नील बटा सन्नाटा है। तो दोस्तों अगेन वंस समराइज करने के लिए, uh, जब भी डर का माहौल हो डरो मत, तब अपनी कैश रिजर्व्स को यूज़ करो। आपको अब जो नए हैं लोगों तो पिछले तीन महीने में देख चुके हैं कि हर एक महीने में ना चाहते हुए भी बड़ा डंप आता है। तो जब आपके पास पैसे होते हैं तो आप पंप में मत खरीदें, डंप में खरीदें। अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, अभी आपके पास पैसे नहीं है, आप नहीं खरीद सकते, कोई बात नहीं। There is no price in क्रिप्टो that does not come again. ये वाला प्राइस दोबारा आएगा, इस प्राइस के लिए पैसा बचा के रखो, राइट। हर प्राइस वापस आएगा। और मेरा मानना है कि I think अगला हफ्ता बिटकोईन के लिए अच्छा होगा, <clears throat> क्योंकि पिछले हफ्ते सबने उम्मीद की थी कि ईटीएफ आएगा, प्राइस ऊपर जाएगा और पचास हज़ार डॉलर टच होगा। हमारे टारगेट के हिसाब से पचास हज़ार डॉलर ईटीएफ का टारगेट था, ईटीएफ की रिलीज डेट का, हाल्विंग का टारगेट हमारा ऑल टाइम हाई है सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स, तो फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर तक हम गए थे, एक डॉलर से एक हज़ार डॉलर से हम चूक गए, बट अब वो सारा रूमर है वो ख़त्म हो चुका है। अब लोग आगे बढ़ेंगे, अब लोग बेयरिश होंगे और अगले हफ्ते मेरे ख्याल से बाइंग अच्छी शुरू होगी। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। गिव अवे सवाल मैं आज स्किप करूंगा, जैसे मैंने कहा आज मैं नॉर्थ में ट्रैवल कर रहा हूँ, थोड़ा सा मैं फोकस नहीं कर पाया कमेंट्स वगैरह पढ़ने के लिए। कल अनाउंस करेंगे विनर की घोषणा, और आज जो है आप नॉर्मल कमेंट्स कर सकते हैं, लोगों की हेल्प कर सकते हैं। कल के कमेंट्स में लोग बहुत परेशान थे, उनको जो है रिप्लाई कर सकते हैं। और अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।